नमस्कार, आप देख रहे हैं public reaction bank और आज हम हैं पटना के गांधी मैदान में और आज हम यहाँ के जनता से जानेंगे कि वो आने वाले इलेक्शन 2020 में किनके साथ हैं, nitish kumar या फिर tejashwi yadav. Tejashwi yadav और nitish kumar दोनों में से कौन पसंद है आपको?
nitish kumar ऑब्वियसली।
tejashwi yadav क्यों नहीं?
ऐसा ही उनका थोड़ा सा बैकग्राउंड परिवार का थोड़ा सा गड़बड़ है।
बिहार के लिए जो है कि तेजस्वी बहुत ही अच्छा नेता होगा युवा नेता है, इसलिए हमारे तरफ से तो भाई तेजस्वी ही होना चाहिए।
जी,
विकास के नाम पे वो बेकार हैं।
हमको तो नीतीश जी पसंद है। tejashwi yadav उनके बराबर परिपक्व नहीं है।
लालू जी के सरकार बनेगा, लालू जी के साथ है पूरे।
हाँ, nitish kumar ही हमने विचार से भी यही। तेजस्वी का वही बोले ही हैं कि बैकग्राउंड उनका थोड़ा ये है, तो इसलिए हम भी उन्हीं का हैं।
tejashwi yadav. nitish kumar खाली पलटू राम है, इधर से उधर मतलब चलता है, खाली राजगीर जाता।
नीतीश जी में क्या अच्छा लगा आपको?
हर एक तरफ से देखिए nitish kumar डेवलप
बिहार में है तो सबके उखाड़ के वो कहे थे कि हम अपना बिहार के आदमी के हम जाने नहीं देंगे, हम सबके काम बिहार में देंगे। आज ऐसा किए कि बिहार से गरीब के बेला दिए।
अब नया है, अब हमरे उम्र में हमारा बच्चा कितना ज्ञान होगा, उम्र से भी उनके ख्याल से भी नीतीश बाबू ज़्यादा ज्ञानी है, शिक्षित में पढ़े लिखे भी ज़्यादा है।
युवा नेता है हमारा, हमारे जोड़ीदार का है, हमारे जन युवा के लिए बहुत ही कारगर नेता है, एक बार उसको मौका देना चाहिए।
सर ऐसे ही बीजेपी के साथ रहे, अपना अलायंस किए हुए अच्छा रहेगा।
लोग दे रहे हैं कि इतना पैसा मिलेगा घेरस लोग के, किसान लोग के इतना पैसा देंगे, ये करेंगे वो करेंगे। इतना दिन से कहाँ थे? आज इलेक्शन आया तो पैसा बांटते हैं।
nitish kumar विकास पुरुष ही है, वो इतना अच्छा अच्छा काम करना है बिहार में। देखा शराब बंदी किए हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, या फिर दहेज बंदी किए हैं, दहेज नहीं लेना है, जो भी लेगा कानून अपराध है दहेज लेना। गांव में जाइए नल जल योजना, बड़ा बड़ा पानी का टंकी लगवा के घर घर नल पहुंचा रहे हैं।
इतना जो बोल रहा है कि किसान को मतलब उधर पलटी मार दिया कि नरेंद्र मोदी तरफ, और किसान को मिल रहा है पैसा, कोई बता दे कि जहाँ पैसा मिल रहा है, एक रुपया मिला है।
नीतीश बाबू जो हैं बहुत आज आगे हैं, कोई तुलना ही नहीं किया जा सकता उसके विकास के दृष्टिकोण से, ठीक है।
तेजस्वी के सरकार आवेगी, वो सबके समूह में औरत के भेजते, मर्दाना के घर में रखते।
आपको लगता है कि nitish kumar बिहार के लिए काम किए हैं?
बहुत काम किए कि कौन जनता किसको नहीं बुझा रहा है।
उनका सरकार में कोई भूख नहीं मरता था। आज सरकार में, नरेंद्र मोदी के सरकार में बिहार बिलट गया, भारत बिलट गया, मर गया।
बिहार में जब से इनके बनने के पूर्व बिहार में बिजली बिल्कुल गुम रहती थी, जो रोड है वो गड्ढे में तब्दील रहता था, लेकिन आज बिजली 24 घंटा मिलती है और रोड है जो बिल्कुल हेमा मालिनी के गाल जैसा बना हुआ है।
कौन दो मंदिर जो बनाने के फेर में थे, राम मंदिर बना के एकदम फिट कर दिए।
वो कहे थे कि अभी तो थोड़ा तकलीफ है लेकिन अच्छे दिन आ रहा है। क्या अच्छा दिन आ
बाबू? तो आपको लग रहा है कि nitish kumar बिहार के लिए काम कर रहे हैं?
निश्चित हाँ, लेकिन हमारे लिए भी काम करवाइएगा, एक खबर जरा भेजिए जो भाई एक साधारण सा आदमी वो तो देवे करेंगे, नहीं दिलवाइएगा तनख्वाह तो देंगे, लेकिन जरा ध्यान देना चाहिए।
जी
हम लोग मर रहे हैं, बहुत कर्मचारी मर रहे हैं अंधे अंधे बस।
आएगा।
कुछ लोगों का कहना है कि बिहार के लिए नीतीश जी बहुत कुछ किए हैं।
क्या किए, कोई कहाँ के दिख रहा है कि जो क्या किए जो?
नहीं भाई, वह अभी नया रंग दिखावेंगे अखिलेश यादव ने।
इसलिए अगर बिहार को आगे बढ़ाना है तो पुनः nitish kumar को लाना है।